पीएम मोदी ने कतर में किया कुछ ऐसा कि पाकिस्तान में मचा हड़कम्प। कतर में दिखा पीएम मोदी का भौकाल। देखकर सन रह गए पाकिस्तानी। मुस्लिम देशों में प्रधान मंत्री मोदी का जलवा देख हिंदुस्तानी गौरवानवित महसूस कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तानी सरकार क्यों हिली हुई है। दोस्तों मोदी की कूटनीती अब काम कर रही है। एक तरफ जहां कटर मुस्लिम देश यूनाइटेड अरब अमीरात में पहला हिंदु मंदिर बना है तो दूसरी तरफ कतर जैसे नियम के पक्के देश में मौत की सजा पा चुके आठिक्स नेवी अफसरों को सकुशल हिंदुस्तान ले आना मोदी की बढ़ती हुई साख को प्रदर्शित करता है आज भारत के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी का नाम वर्ल्ड के टॉप पॉलिटिशन्स में लिया जाता है जो विदेशी मुसलिम भूमी पर प्राचीन सनातन धर्म का डंका बजाने का काम कर रहे है लेकिन ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान को यह बा जाने का काम कर रहे है जानेंगे सब कुछ बस आप वीडियो के साथ अंत तक बने रहे दोस्तों स्वागत है आपका सीता राम टीवी पर आगे चलने से पहले अगर आप सच्चे सनातनी राम भक्त है तो इस वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में जैश्री राम जरूर लि कंट्रीज के साथ अपने मजबूत रिष्टों को और ज्यादा मजबूत करने में लगे है मोधी का संपूर्ण ध्यान मिडल इस्ट के खाड़ी देशों एवं अरब देशों से समझोता करने और दोस्ती करने का है इसी कड़ी में हाल ही के दिनों में हुई प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की युनाइटेड अरब अमीरात और कतर की यात्रा खासी चर्चा में रही सबसे पहले बात करेंगे पी एम मोधी की संयुक्त अरब अमीरात की दो दिवसिय आधिकारिक यात्रा के बारे में जो 13 और 14 फरवरी को सफलता पूर्वक संपन्न हुई इसके लि तो आपको बता देते हैं कि पदभार संभालने के बाद से पी एम मोधी का युएई का यह सातवां दोरा है। युएई के राष्ट्रपती मुहमद बिन जायद अलनाहयान से मिलने के बाद पी एम मोधी कहते हैं कि मैं आपके इस स्वागत के लिए धन्यवाद देता हूँ मैं जब भी यहां आपसे मिलने आता हूँ तो मुझे हमेशा ऐसा लगता है जैसे कि मैं अपने परिवार से मिलने आया हूँ। हम पिछले सात महीनों में पाँच बार मिल चुके हैं ये बहुत ही दुरलब बात है जो हमारे घनिष्ठ संबंध को दर्शाता है। तेरह मोधी ने बोचासनवासी श्री अक्षर पुरुशोत्तम स्वामी नारायन संस्था यानी बीए पीएस मंदिर का भी उधगाटन किया जो अब्बु धावी का पहला हिंदु मंदिर है। निश्चित रूप से यह देश वासियों के लिए गौरव की बात है कि एक कट्टर मोधी सनातन धर्म की पता का लहरा रहे हैं। यह बैठक कतर सरकार द्वारा भारतिय नौसेना के उन आठ पूर्व कर्मियों को रिहा किये जाने के कुछ दिन बाद ही हुई थी। पीएम मोदी जैसे ही कतर के दोहा एरपोर्ट पर पहुँचते हैं तो हवाई अड़े पर विदेश राज्यमंत्री महामहिम श्री सोल्तान बिनसाद अलमुरैखी ने प्रधान मंत्री का स्वागत किया जहां मोदी के लिए रेड कारपेट बिछाया गया और कतर के तमाम नारे लगाने लगी मोदी मोदी भारत माता की जय कतर जैसे कटर इसलामी राष्ट्र में भारत माता की जय और जय श्री राम के नारे लगना केवल नरेंद्र मोदी की वजह से ही आज मुमकिन हो पाया है इसके अलावा इस भीड में मुसलिम समुदाय के बहरा समाज के बादन स्वीकार किया भारत देश के प्रधान मंत्री का कट्टर मुस्लिम देश कतर में ऐसा भव्य स्वागत देखकर तो पाकिस्तान के दांत जरूर खटे हुए होंगे संक्षेप में बताईए तो खाड़ी देश अब मोदी मई हो चुके हैं दोस्तो कतर एक ऐसा कट्टर म पक्का देश है जहां एक बार किसी को मौत की सजा मिल जाए तो जीवन की कलपना करना बहुत मुश्किल है बात है अगस्त 2022 की जब इसराइल के लिए जासूसी करने के आरोप में आठ पूर्व नौसैनिकों को जेल में बंद किया गया था और अक्टूबर 2023 में कतर की अदा कारी कमांडर संजीव गुपता के अनुसार जब फासी की सजा सुनाई गई तो यह सुनकर मैं सन रह गया था लेकिन भारत देश के प्रधान मंत्री और विदेश मंत्री पर मुझे बहुत ज्यादा भरोसा था विश्व में भारत के बढ़ते प्रभाव और कतर के आमिर के स कतर की जेल से रहा होकर भारत पहुँचे पूर्व नौसेना अधिकारी कमांडर संजीव गुपता ने बातचीत में कहा कि हमारे खिलाफ क्या आरोप थे हमें भी इसकी कोई जानकारी नहीं है हमारी रिहाई में प्रधान मंत्री मोधी का अहम रोल है उन्हीं के अरब एमिरेट्स हो या फिर कतर हो सभी अरब देश नरेंद्र मोधी की लीडर्शिप क्वालिटी के कायल हो चुके हैं यह खाड़ी मुसलिम देश जैसा भव्य स्वागत मोधी का करते हैं वैसा तो पाकिस्तानी राजनेताओं के लिए कल्पना से भी परे है इधर पडोस तो वहीं दूसरी तरफ हमारे भारत देश के प्रधान मंतरी पूरी गरजना के साथ मुसलिम देशों का भ्रमण कर रहे है जो हिंदुस्तानियों के लिए गौरव करने तो पाकिस्तानियों के लिए सीख लेने का विशय है तमाम पाकिस्तानी मीडिया आज मोदी के बारे में बात कर रहा है इसके अलावा पाकिस्तानी आवाम भी खुलकर नरेंदर मोदी के नेत्रित्व और भारत देश में हो रही उन्नती पर खुलकर बात कर रहे है पाकिस्तानी मुस्लिम आज खुद नरेंदर मोदी को पसंद कर रहे हैं और साथ ही यह भी बोल रहे हैं कि हमारे देश के प्रधान मंत्री को नरेंदर मोदी से कुछ सीखना चाहिए दोस्तो जबसे नरेंदर मोदी ने भारत देश के प्रधानमंत्री के रूप में पदभार संभाला है तब से लेकर आज तक भारत को वैश्विक स्तर पर एक विशेश पहचान दिलवाई है आज सभी देश के बड़े राजनेता नरेंदर मोदी की परसनेलिटी के मुरीद हो चुके हैं अब चाहे IT इंडस्ट्री हो या मैन्यूफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज सभी जगे इंपोर्ट की जगे एक्सपोर्ट पर खास ध्यान दिया जा रहा है कुल मिलाकर मोदी है तो सब कुछ मुम्किन है तो दोस्तो हिंदू सनातन धर्म के बढ़ते विकास और एक प्रधान मंत्री के रूप में नरेंदर मोदी को लेकर आपके क्या विचार है क्या नरेंदर मोदी जी फिर से देश के प्रधान मंत्री बन पाएंगे हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताए और वीडियो को एक लाइक करके अपने सभी दोस्तों को वाटसेप के माध्यम से वीडियो शेर जरूर करें सनातन धर्म से जुड़े ऐसे ही रोचक वीडियो देखते रहने के लिए सीताराम टीवी यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें धन्यवाद